जय हिंद। इस वीडियो में बात करने वाले हम लोग LIC के बारे में। LIC यानी कि life insurance corporation of India. देखिए, वैसे तो ये भारत की दिग्गज इंश्योरेंस कंपनी है, इसके पास छियासठ पॉइंट दो परसेंट के आसपास मार्केट शेयर है इंश्योरेंस इंश्योरेंस सेक्टर में, और साथ में देखें तो एक गवर्नमेंट की कंपनी है। लेकिन इसके बावजूद इन दिनों इस कंपनी के हालात इन दिनों का जब से यह कंपनी लिस्ट हुई है तब से अच्छे नहीं चल रहे हैं। लिस्टिंग के समय जहां इस कंपनी का शेयर प्राइस नौ सौ दो रुपये था, अभी देखेंगे तो वर्तमान में इसका शेयर प्राइस कम होकर सिर्फ छः सौ तेरह रुपये के आसपास आ गया है। और लोगों को, जो इसके शेयर होल्डर्स हैं, जो निवेशक हैं, उनको इस बात की चिंता सता रही है क्या इसका शेयर प्राइस छः सौ रुपये के नीचे भी चला जाएगा, क्योंकि लिस्टिंग के बाद से इसका share price continuous down trend में आया है और डाउन ट्रेंड में आने के कारण ही नौ सौ दो रुपये से छः सौ तेरह रुपये आ गया है। इसलिए अब लोगों को इस बात की चिंता सता रही है कि कहीं इससे नीचे चला गया तो अब क्या होगा। यदि आप ग्राफ में देखेंगे तो आप स्पष्ट देख पाएंगे कि मई से जून तक इस कंपनी का शेयर प्राइस डायरेक्ट नीचे आया है, यानी कि कंटिन्यूअस फॉलिंग किया है। और फिर जून से लेकर अगस्त तक इसका जो शेयर प्राइस है एक कंसोलिडेट रेंज में कंसोलिडेट किया है, यानी कि रेंज बाउंड रहा है। और फिर जब सितंबर में इस कंसोलिडेशन से बाहर निकला है उसके बाद देखेंगे कि प्राइस फिर नीचे आने लगा है और एक new life time low hit कर दिया है जो कि छः सौ तेरह रुपये के आसपास है। और यदि नीचे जाता है तो समझिए कि प्रतिदिन एक नया लाइफ टाइम लो यह कंपनी बनाएगी। अब इसके अगर कारण की बात करें कि आखिर रीजन क्या है, किस रीजन से इस कंपनी का शेयर प्राइस आखिर कंटिन्यूअस डाउन जा रहा है, तो देखिए बेसिकली कई कारण हैं। एक तो इसका ipo जो आया था वो गलत टाइम पर आ गया था, क्योंकि उस समय बाजार सही दिशा में नहीं था, बाजार डाउन जा रहा था। लेकिन चूंकि LIC का ipo आने में काफ़ी लेट हो गया था, इसलिए जल्दी लाना भी जरूरी था, तो सरकार उसी माहौल में इस ipo लेकर चली आई इस कंपनी का। दूसरा, एक तो हाइजर वैल्यूएशन पर इस कंपनी का ipo आया। वैसे तो जब काफ़ी सोच विचार करके इसका वैल्यूएशन थोड़ा कम किया गया था, फिर भी जिस प्राइस पर यह ipo आया था उस प्राइस पर भी इसको हाइजर वैल्यूएशन कह सकते हैं। इससे प्राइस थोड़ा कम रहता है इंश्योरेंस सेक्टर की कंपनी तो ज़्यादा बेहतर रहता। दूसरी बात कि इसका जो सेल्स ग्रोथ है काफ़ी पुअर रहा है। पिछले पाँच साल हम देखें तो इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ कह सकते हैं निगेटिव तो नहीं कहेंगे, लेकिन डाउन ट्रेंड में ही रहा है। दूसरी और उसके अलावा देखें तो पिछले बार के जो क्वार्टर वन का रिजल्ट आया था वह भी कुछ बहुत अच्छा नहीं आया था। क्वार्टर वन के रिजल्ट में कंपनी का रेवेन्यू, प्रॉफिट हर एक चीज़ गिरा है, अर्निंग पर शेयर भी डाउन हुआ है। और अब जब कंपनी के क्वार्टर टू के नतीजे आने वाले हैं तो इस बात की चिंता चिंता क्या हंड्रेड परसेंट श्योर ही माना जा रहा है कि इस बार भी कंपनी के जो प्रॉफिट होगा वह भी कुछ खास अच्छा नहीं होने जा रहा है। और इंश्योरेंस सेक्टर के प्रति जो रिटेल निवेशक हैं उनका झुकाव भी कम हो गया है। इन्हीं सब कारणों की वजह से इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है डाउन ट्रेंड में जा रहा है। और अब अगर कुछ फैक्ट्स की बात कर लें तो आप देख पाएंगे कि जब LIC कंपनी लिस्ट हुआ, जब LIC लिस्ट हुई थी शेयर बाजार में, उस समय इसका मार्केट कैप तकरीबन पाँच लाख करोड़ के आसपास था, तकरीबन पाँच लाख के आसपास था। अब समझिए उस समय यह कंपनी भारत की छठी सबसे बड़ी कंपनी थी मार्केट कैप के लिहाज से, लेकिन आज चौदहवीं सबसे बड़ी कंपनी है मार्केट कैप के लिहाज से, क्योंकि शेयर प्राइस कम होने से आपको पता है मार्केट कैप भी कम होता है, तो मार्केट कैप अभी कम होकर सिर्फ तीन लाख अट्ठासी हज़ार करोड़ के आसपास रह गया है। और धीरे धीरे जैसे जैसे कंपनी का शेयर प्राइस कम होगा वैसे वैसे कंपनी का मार्केट कैप भी कम होते जाएगा। अब सवाल ये है कि हमें आगे क्या करना है या आगे क्या करना चाहिए। तो यदि मेरे प्रोस्पेक्टिव, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप सोचेंगे, मैं अगर इस कंपनी के बारे में अपना नज़रिया रखूं तो आपको एग्जिस्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि जिस कंपनी का शेयर प्राइस लिस्टिंग के बाद से लगता है डाउन जा रहा है उसमें बने रहने से कोई फ़ायदा नहीं है। और एवरेज तो बिल्कुल मत कीजिएगा, एवरेजिंग करने का गलती इस स्टॉक में आपको नहीं करनी है। आप एग्जिस्ट हो सकते हैं और मैं आपको कुछ अच्छा सुझाव दे सकता हूँ कि आप इस रुपये को, जो भी रुपये आपका इसमें बचा है, निकाल कर उसको इन्वेस्ट कर सकते हैं, या तो डिफेंस सेक्टर के किसी स्टॉक में, या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, या इलेक्ट्रिक व्हीकल जैसे जो कंपनियां इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाने वाली, उस तरह के स्टॉक में आप अपना इस LIC का पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। यदि मैं डिफेंस सेक्टर के कंपनी की बात करूं तो उसका नाम है Mazagon Dock. Mazagon Dock defence sector की कंपनी है, अस्त्र शस्त्र बनाती है। इसका शेयर प्राइस छः सौ पच्चीस रुपये चल रहा है और रॉकेट की रफ्तार से इस कंपनी का शेयर प्राइस बढ़ रहा है। पिछले जून जुलाई में चाहे इस कंपनी का शेयर प्राइस दो अढ़ाई सौ रुपये के आसपास हुआ करता था, अभी देख सकते हैं सितंबर में छः सौ पच्चीस रुपया हो गया है और प्रतिदिन ये ऊपर की तरफ ही जा रहा है। तो आप ये पैसा निकालकर इस तरह की कंपनियों में लगा सकते हैं जहाँ इसमें जो लॉस हुआ है वो आपको पूरा हो सकता है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन मैंने बताया आपको समझ में आया होगा। मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट में जरूर पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।